हेलो Goenkans, ईश्वर की कृपा से सभी बच्चे अपने घरों में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज की कक्षा में आपका स्वागत है। आज का पाठ है गुंजन हिंदी पाठमाला पाँच, कक्षा आठ के लिए पाठ नंबर दस, बापू की सीख। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, दिए गए अनुच्छेद को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दो। गांधी जी की नज़र घड़ी पर पड़ी और उन्होंने देखा कि घड़ी में पाँच बजने में एक मिनट बाकी है। उन्होंने लिखना छोड़कर कांति को देखा और कहा, ध्यान से देखो कितना बजा है। कांति ने ध्यानपूर्वक देखकर कहा, पाँच बजने में एक मिनट शेष है। तो ये शुरू करते हैं पहला प्रश्न। गांधी जी की नज़र किस पर पड़ी? गांधी जी की नज़र किस पर पड़ी? उत्तर, गांधी जी की नज़र घड़ी पर पड़ी। गांधी जी की नज़र घड़ी पर पड़ी। अगला प्रश्न, घड़ी में कितने बजे थे? घड़ी में कितने बजे थे? उत्तर, घड़ी में पाँच बजने में एक मिनट बाकी था। घड़ी में पाँच बजने में एक मिनट बाकी था। अगला प्रश्न, गांधी जी क्या कर रहे थे? गांधी जी क्या कर रहे थे? उत्तर, गांधी जी लेख लिख रहे थे। गांधी जी लेख लिख रहे थे। अगला प्रश्न, गांधी जी ने कांति को क्या ध्यान से देखने को कहा? गांधी जी ने कांति को क्या ध्यान से देखने को कहा? उत्तर, गांधी जी ने कांति को घड़ी में वक्त ध्यान से देखने को कहा। गांधी जी ने कांति को घड़ी में वक्त ध्यान से देखने को कहा। अगला प्रश्न, किसने किससे कहा? किसने किससे कहा? खदर का अर्थ है कपड़ा। खदर का अर्थ है कपड़ा। लड़की ने गांधी जी से कहा कि खदर का अर्थ है कपड़ा। पाँच बजने में एक मिनट शेष है। कांति ने गांधी जी से कहा कि पाँच बजने में एक मिनट शेष है। घड़ी रखने का क्या लाभ है जब तक सही समय न बताया जाए? घड़ी रखने का क्या लाभ है जब तक सही समय न बताया जाए? गांधी जी ने कांति से कहा कि घड़ी रखने का क्या फ़ायदा जब घड़ी सही समय नहीं बताएगी। ये पानी की बर्बादी है। ये पानी की बर्बादी है। गांधी जी नेहरू जी से कह रहे कि ये पानी की बर्बादी है। आप इलाहाबाद में हैं, ये त्रिवेणी संगम है। आप इलाहाबाद में हैं, ये त्रिवेणी संगम है। नेहरू ने गांधी जी से कहा। नेहरू ने गांधी जी से कहा कि आप इलाहाबाद में हैं, यहाँ त्रिवेणी संगम है।
क्या तुम लोगों को खद्दर के बारे में कुछ पता है? क्या तुम लोगों को खद्दर के बारे में कुछ पता है? गांधी जी ने लड़कियों से कहा कि क्या तुम लोगों को खद्दर के बारे में कुछ पता है? आज का पाठ यहीं पे समाप्त। धन्यवाद।